देश में महंगाई का जोर कायम है। ईंधन से लेकर खाद्य तेल तक सबके भाव आसमान छू रहे हैं। सब्जियों के दामों में भी काफी बढ़ोतरी हुई है। अब एक महीने बाद प्याज का भाव भी फिर से बढ़ने वाला है। प्याज एक बार फिर पचास से साठ रुपए किलो होने वाला है। फिलहाल प्याज के भाव में भारी गिरावट आई हुई है। प्याज की आवक बढ़ने की वजह से ऐसा हुआ है, लेकिन अब एक बार फिर जुलाई तक आते आते प्याज की मांग बढ़ने की वजह से दाम तेजी से बढ़ेंगे। महाराष्ट्र के नासिक के लासलगांव ए पी एम सी मार्केट समेत देश के बाजारों में प्याज की मांग बढ़ गई है। मांग बढ़ने की वजह से इसका दाम बढ़ने का अनुमान है। नेफेड की ओर से बड़े पैमाने पर प्याज खरीदने की शुरुआत की गई है। नेफेड की ओर से बढ़ोतरी किए जाने के बाद व्यापारियों ने भी तेजी से प्याज खरीदना शुरू कर दिया है। इस तरह प्याज की अचानक बढ़ी हुई मांग का असर इसके दामों पर पड़ेगा और अगले एक से डेढ़ महीने में प्याज का भाव काफी बढ़ जाएगा। मार्च महीने से ही प्याज के भाव में गिरावट आनी शुरू हो गई थी। दामों में गिरावट का फायदा उठाते हुए नेफेड की ओर से बड़े पैमाने पर प्याज की खरीद शुरू की गई। नेफेड की देखा देख व्यापारियों ने भी प्याज की खरीद में तेजी लाई। नासिक जिले में भी प्याज की खरीदारी तेज हो गई है। फिलहाल मांग से ज्यादा सप्लाई होने की वजह से प्याज की दरों में गिरावट आई है, लेकिन अब नेफेड और व्यापारियों द्वारा इसकी खरीदारी बढ़ाए जाने से एक बार फिर इसके दामों में इजाफा होने की संभावना है। जानकारों के अनुसार जल्द ही प्याज पचास से साठ रुपए किलो हो सकता है। Bureau report, Market Times T V. अब नहीं जाना पड़ेगा कहीं। बिग ब्लिस दस मिनट में लाएगा आपके घर दूध और दही। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।